जंग के 18 दिन बीत चुके हैं, लेकिन अब तक यूक्रेन में हालात सामान्य नहीं हुए। अब युद्ध के 19वें दिन यूक्रेन के 19 शहरों में हवाई हमलों का सायरन बजा है। इसके अलावा राजधानी कीव और खारकीव पर भी रूसी सेना का मिसाइल अटैक जारी है। दोनों देशों के बीच चौथे दौर की बैठक अब होनी है, लेकिन इससे पहले हुई तीन बैठकों में कोई समाधान नहीं निकलता। इसी बीच राजधानी कीव के करीब चेचेन विद्रोही भी पहुंच चुके हैं। गौरतलब है कि चेचन्या में सत्ता पर काबिज चेचेन लड़ाके रूस के पक्ष में इस युद्ध में उतरे हैं और यूक्रेन की सेना के खिलाफ लगातार हमले कर रहे हैं। कीव के पास पहुंचकर चेचेन लड़ाकों ने कई वीडियो जारी किए और दावे किए कि कीव के पास यूक्रेन सेना के कई ठिकानों पर उन्होंने हमले किए हैं। वहीं इससे पहले रविवार को रूस ने यूक्रेन के एक सैन्य प्रशिक्षण केंद्र पर हमला किया था। इसमें 180 विदेश हथियारों को मार गिराने का दावा किया गया था। बताया जा रहा है कि रूस ने सैन्य प्रशिक्षण केंद्र पर 30 से ज़्यादा क्रूज मिसाइलों से हमला किया था। दूसरी तरफ यूक्रेन के सैन्य अधिकारियों ने कहा कि रूस के हमले में 35 लोग मारे गए और एक लोग घायल हो गए। उन्होंने पीड़ितों की राष्ट्रीय की पहचान का खुलासा भी अभी तक नहीं किया। रूस के इस रवैये को देखते हुए फ्रांस के राष्ट्रपति मैक्रों ने यूक्रेन के राष्ट्रपति जेलेंस्की और अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन से बात की। इन लोगों के बीच रूस पर कड़े प्रतिबंध लगाने की बात हुई है। संयुक्त राष्ट्र के मुताबिक यह युद्ध आम लोगों पर कहर बनकर टूटा है। रूस और यूक्रेन के बीच जारी जंग में अब तक पाँच सौ छियानवे आम नागरिकों की मौत हो चुकी है। वहीं एक हज़ार सड़सठ लोग अब तक घायल हो चुके हैं। दूसरी तरफ जंग के बीच यूक्रेन का दावा है कि उसने 13 मार्च को रूसी सेना के चार प्लेन और तीन हेलीकॉप्टर मार गिराए हैं। कहा गया कि ये अटैक एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइल से किया गया था। यूक्रेन का दावा है कि अब तक वह रूस के तेरह हज़ार के करीब सैनिकों को मार चुका है। रूसी हमलों से बचने के लिए 25 लाख से अधिक लोगों ने यूक्रेन छोड़ दिया है। संयुक्त राष्ट्र ने इसे द्वितीय विश्व युद्ध के बाद से सबसे तेजी से बढ़ता हुआ शरणार्थी संकट कहा है। इस बीच यूक्रेन में फंसे भारतीयों को निकालने का काम भी लगभग पूरा हो चुका है। ऑपरेशन गंगा के तहत केंद्र सरकार ने यह काम किया था। यूक्रेन पर रूसी हमले से पहले करीब बीस हज़ार भारतीय वहां रह रहे थे। इनमें से ज़्यादातर मेडिकल के छात्र ही थे। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।